नमस्कार दोस्तों, online agriculture ई प्लेटफॉर्म पर आपका एक बार फिर से स्वागत है। दोस्तों आज के अपने इस सेशन के अंदर बड़ा ही मजेदार टॉपिक डिस्कस करने वाले हैं और आज का टॉपिक है हमारा फसलों के उपनाम यानी डिग्री ऑफ क्रॉप्स या फिर हम बोल सकते हैं सिनोनिम्स ऑफ क्रॉप्स। और इनके अंदर अपने एग्रोनॉमी क्रॉप भी बात कर लेंगे और हॉर्टिकल्चर क्रॉप है उसकी भी बात कर लेंगे। अगर सिनोनिमस में आप चलें या फिर फसलों के उपनाम या अन्य नाम में चलें तो बहुत सारे नाम आपको देखने को मिलते हैं, लेकिन अपने जो एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट है उन्हीं पर डिस्कस करने वाले हैं। तो करते हैं अपने स्टार्ट आज के इस सेशन को। और सबसे पहले दिया हुआ है शुष्क जलवायु का राजा यानी किंग ऑफ एरिड क्लाइमेट भी बोल दें या किंग ऑफ एरिड फ्रूट भी बोल सकते हैं, शुष्क जलवायु वाले फलों का राजा। उसके अलावा शुष्क जलवायु का फल यानी एरिड क्लाइमेट फ्रूट भी जिसको बोला जाता है। उसके अलावा फ्रूट ऑफ पुअर मैन यानी गरीब का फल, पुअर मैन एप्पल नहीं, पुअर मैन फ्रूट बोलेंगे इसको। क्या बोलेंगे? पुअर मैन फ्रूट बोलते हैं, एप्पल नहीं बोला जाता, एप्पल गुआवा को बोला जाता है, ठीक है। पुअर मैन फ्रूट यानी गरीब का फल। उसके अलावा इसको अपने चाइनीज फिग, फिग यानी चाइनीज अंजीर के नाम से भी जानते हैं। तो वो फल कौन सा है? अपना बेर है। तो बेर को आप जानते हो किंग ऑफ एरिड फ्रूट यानी शुष्क जलवायु वाले फलों का राजा। फ्रूट ऑफ एरिड क्लाइमेट यानी जो शुष्क जलवायु है उसका फल बोलते हैं। उसके अलावा इसे पुअर मैन फ्रूट बोलते हैं। पुअर मैन एप्पल गुआवा है, ध्यान रखिएगा। पुअर मैन एप्पल यानी गरीब आदमी का सेब है, वो किसे बोला जाता है? अमरूद को बोला जाता है। लेकिन अगर आपसे पूछ ले पुअर मैन फ्रूट पूछ ले तो पुअर मैन फ्रूट कौन सा होगा? बेर। उसके अलावा चाइनीज फिग के नाम से भी बेर को ही जाना जाता है, तो ये याद रखना है आपको, ठीक है। नेक्स्ट अगला है अपना अनाजों का राजा यानी king of cereal. King of cereal किसे कहा जाता है? आप अच्छी तरह से जानते हैं, गेहूं को बोलते हैं। और मोटे अनाजों का राजा किंग ऑफ कोर सीरियल या किंग ऑफ न्यूट्री सीरियल। देखो बायलिंगुअल दिया, नीचे इंग्लिश में दिया हुआ है, ऊपर हिंदी में दिया हुआ है, और मैं दोनों में ही कम्युनिकेट कर रहा हूं। मोटे अनाजों का राजा यानी किंग ऑफ कोर सीरियल्स या किंग ऑफ न्यूट्री सीरियल्स है, वो सोरगम यानी ज्वार को कहा जाता है। सोरगम बोले तो हिंदी में अपने क्या बोल देंगे? ज्वार को कहा जाता है। नेक्स्ट अपने बात करें चारे वाली फसलों का राजा यानी king of fodder crop. King of fodder crop है वो किसे कहा जाता है? बरसीम को कहा जाता है। किंग ऑफ फोडर क्रॉप यानी बरसीम है। बरसीम बोले तो क्लोवर भी आप जिसको बोल देते हैं। नेक्स्ट अपने बात करें फलों का राजा किंग ऑफ फ्रूट, ये तो आप अच्छी तरह से जानते होंगे। किंग ऑफ फ्रूट उसी को हम बोलेंगे हिंदुस्तान फ्रूट यानी हिंदुस्तान फल। उसके अलावा बाथरूम फल, उसके अलावा भारत का राजदूत फल यानी अपने इसको बोलते हैं Generally ambassador fruit of India बोलते हैं, एम्बेसडर फ्रूट ऑफ इंडिया भी बोलते हैं। उसके अलावा नेशनल फ्रूट, राष्ट्रीय फल। उसके अलावा इसको बोलते हैं फ्रूट ऑफ लव, यानी प्रेम का फल। तो फलों का राजा कौन है? मैंगो। मैंगो को और किन नामों से जाना जाता है? बाथरूम फ्रूट के नाम से जाना जाता है, हिंदुस्तान फ्रूट के नाम से जाना जाता है, एम्बेसडर फ्रूट ऑफ इंडिया के नाम से जाना जाता है, यानी भारत का राजदूत फल भी यही कहलाता है। उसके अलावा फ्रूट ऑफ लव यानी प्रेम का फल भी आम को कहा जाता है। और भारत में सबसे ज्यादा पसंद किया जाने वाला जो फ्रूट है वो भी कौन सा है? मैंगो है। नेक्स्ट अपने बात करें, नेक्स्ट है बटर फ्रूट। बटर फ्रूट या फिर अपने जनरली क्या बोल देंगे, बटर फ्रूट ही बोलेंगे, वैसे तो मक्खन फल है ना, बोलने में ठीक नहीं रहेगा। और ट्वेंटी फर्स्ट सेंचुरी फ्रूट यानी 21वीं सदी का फल है वो किसको कहा जाता है? एवाकाडो को कहा जाता है। और एवाकाडो को न्यू वर्ल्ड फूड के नाम से भी जाना जाता है, है ना, आ, नए विश्व का फल भी कहते हैं, न्यू वर्ल्ड फ्रूट के नाम से भी जाना जाता है, यानी नए विश्व के फल के नाम से भी इसको जाना जाता है। तो बटर फ्रूट के नाम से जानेंगे, 21वीं सदी का फल भी बोलेंगे, और उसके अलावा अपने क्या बोलेंगे, न्यू वर्ल्ड फ्रूट के नाम से भी एवाकाडो को जानते हैं। अब आंवला और कई बार एवाकाडो में एक कंफ्यूजन हो जाता है। Fruit of twenty first century, fruit of twenty first century पूछ ले तब तो आप बोलोगे आंवला, और ट्वेंटी फर्स्ट सेंचुरी फ्रूट अगर पूछ ले तब कौन सा बोला जाता है? एवाकाडो। हालांकि बात एक ही है, लेकिन ये उपनाम दिए गए हैं, सिनोनिम दिए गए हैं, यहाँ पे आपको ज्यादा लॉजिक नहीं देखने हैं ना, इनकी इंपॉर्टेंस के हिसाब से इनको महत्व दे दिया जाता है, और नाम से कभी पूरी चीज एक्सप्लेन हो कोई जरूरी नहीं है। तो ट्वेंटी फर्स्ट सेंचुरी फ्रूट यानी 21वीं सदी का फल कौन सा है? एवाकाडो। और फ्रूट ऑफ ट्वेंटी फर्स्ट सेंचुरी किसे कहेंगे? आंवला को कहते हैं। नेक्स्ट है फूड फॉर ट्वेंटी टू सेंचुरी, 22वीं सदी की जो सब्जी है या फिर हम क्या बोल देंगे इसको, आ, भोजन है। 22वीं सदी का भोजन किसे कहा गया है? 22वीं सदी का जो भोजन है वो वाटरमेलन को कहा गया, और 22वीं सदी की सब्जी भी कहते हैं इसे। फूड फॉर 22 सेंचुरी यानी 22वीं सदी का भोजन और उसके अलावा 22वीं सदी की सब्जी। 22वीं सदी की सब्जी भी बोलोगे, बाईस, 22वीं सदी का भोजन भी बोलोगे। किसको बोलते हैं? वाटरमेलन यानी तरबूज को बोलते हैं। वेजिटेबल ऑफ ट्वेंटी फर्स्ट सेंचुरी यानी 21वीं सदी की सब्जी किसे कहा जाता है? 21वीं सदी की सब्जी चिकुर मेनिस को कहा जाता है। किसको कहा जाता है? चिकुर मेनिस को कहा जाता है, जिसको मल्टी विटामिन ग्रीन्स भी कहते हैं, जिसको मल्टी विटामिन ग्रीन के नाम से भी जाना जाता है। यह भी इसका बहुत इंपॉर्टेंट नेम है, ठीक है, ध्यान रखना है। मल्टी विटामिन ग्रीन है वो कौन सा है? चिकुरमेनिस है, और इसको हम 21वीं शताब्दी की सब्जी के रूप में भी जानते हैं। और 22वीं शताब्दी की सब्जी कौन सी है? वाटरमेलन। और 22वीं शताब्दी का भोजन भी कौन सा है? वाटरमेलन। उसके बाद हम बात करें वेजिटेबल ऑफ ट्वेंटी सेंचुरी यानी 20वीं सदी की सब्जी।
देखिए बीसवीं सदी की सब्जी है वो विंग्ड बीन को कहा जाता है। किसको कहते हैं? विंग्ड बीन को कहते हैं। तो बीसवीं सदी की सब्जी विंग्ड बीन हो जाएगा। इक्कीसवीं सदी की सब्जी चिकुरमेनिस, जिसको आप मल्टीविटामिन ग्रीन्स, और बाईसवीं सदी की सब्जी कौन सी है? वाटरमेलन यानी तरबूज। वेजिटेबल ऑफ नाइनटीन सेंचुरी यानी इक्कीसवीं शताब्दी की सब्जी किसे कहते हैं? तो रुतबागा को कहते हैं। किसको कहते हैं? रुताबागा को कहते हैं। उन्नीसवीं सदी की सब्जी रुताबागा को कहा जाता है। ठीक है, चले नेक्स्ट अपने अगला है अपना king of oil seed. King of oil seed यानी तिलहनी फसलों का राजा। देखो तिलहनी फसलों का राजा भारत में ग्राउंड नट यानी मूंगफली को कहा जाता है। इसके अलावा मूंगफली को और किस नाम से जाना जाता है? पीनट के नाम से भी जाना जाता है। उसके अलावा अर्थन नट के रूप में भी जाना जाता है और उसके अलावा मंकी नट के रूप में भी जाना जाता है और उसके अलावा मनीला नट के रूप में भी जाना जाता है। तो मूंगफली को आप क्या कहते हैं? किंग ऑफ ऑयल सीड कहते हैं, पी नट कहते हैं, अर्थ नट के नाम से जानते हैं, मंकी नट के नाम से जानते हैं, मनीला नट के नाम से जानते हैं और गुबर नट के नाम से भी जानते हैं। और किस नाम से जानते हैं? गुबर नट के नाम से भी मूंगफली को जाना जाता है। नेक्स्ट हम बात करें किंग ऑफ स्पाइसेज, मसालों का राजा है ब्लैक पेपर, बोले तो काली मिर्च। मसालों का जो राजा है वो है ब्लैक पेपर यानी काली मिर्च, पेपर नाइग्रम जिसको बोलते हैं। किंग ऑफ टेम्परेट फ्रूट यानी शीतोष्ण फलों का राजा आप समझ गए होंगे, एप्पल को ही कहते हैं यानी सेब को ही कहा जाता है। शीतोष्ण फलों का राजा सेब को कहते हैं, है ना, जिस जो बहुत ही अच्छा एंटीऑक्सीडेंट भी माना जाता है। किंग ऑफ वीड, जो वीड है खरपतवार है, उनका राजा कौन है? वैसे तो हमारा तो दुश्मन है, लेकिन खरपतवारों का जो राजा है वो कौन सा है? कांग्रेस ग्रास, है ना, कांग्रेस ग्रास यानी पार्थेनियम, गाजर घास के नाम से भी जानते हो। नेक्स्ट है किंग ऑफ वेजिटेबल यानी किंग ऑफ वेजिटेबल सब्जियों का राजा किसे कहा जाता है? सब्जियों का राजा पोटेटो आलू को कहा जाता है और इसे पुअर मैन फ्रेंड भी कहा जाता है, गरीब आदमी का दोस्त भी कहा जाता है। और ये सब्जी के साथ साथ दुनिया का चौथा मुख्य भोजन के रूप में भी काम करता है, यानी एक स्टेबल फूड है। कैसा फूड है ये? स्टेबल फूड है। किंग ऑफ पल्सेज यानी जो अनाज वाली फसलें हैं, सॉरी अनाज क्या, दलहनी फसलें जो है, दलहनी फसलें हैं, उनका राजा कौन है? उनका राजा चना है। किंग ऑफ पल्सेज यानी दलहनी फसलों का राजा चना है। किंग ऑफ फाइबर यानी जो रेशे हैं उनका, रेशे वाली फसलों का राजा कौन है? कॉटन यानी कपास। रेशे वाली फसलों का राजा कॉटन यानी कपास। कपास को आप और किस नाम से जानते हैं? कपास के रेशे को तो आप बोलते हैं सिल्वर फाइबर। क्या बोलते हैं? Silver fibre. और इसके अलावा आप कॉटन को बोलते हैं व्हाइट गोल्ड यानी सफेद सोना। क्या बोलते हैं? व्हाइट गोल्ड। व्हाइट गोल्ड बोले तो सफेद सोना।
नेक्स्ट अपने बात करें किंग ऑफ टिम्बर, इमारती लकड़ी का राजा। इमारती लकड़ी का राजा बोलते हैं टिक्टोना ग्रांडिस। इसको बोलते हैं टिक्टोना ग्रांडिस बोले तो टीक, टीक बोले तो सागौन, है ना। कौन सी फैमिली से बिलोंग करता है? लिमिएसी फैमिली से बिलोंग करता है, जिसमें पुदीना होता है, जिसको मिंट फैमिली भी बोलते हैं। तो इंपॉर्टेंट है किंग ऑफ टिम्बर, अच्छे से याद रखना। किंग ऑफ नट यानी मेवों का राजा, मेवों का राजा है वॉलनट, वॉलनट बोले तो अखरोट। मेवों का राजा किसे बोलेंगे? वॉलनट बोले तो अखरोट। ये नीचे हिंदी में भी दिया हुआ है, आप स्क्रीनशॉट लेना चाहें तो इसका स्क्रीनशॉट भी ले सकते हैं। और पिछली स्लाइड का देखिए, ये फर्स्ट स्लाइड है, स्क्रीनशॉट लेना है तो आप ले सकते हैं इसको पॉज करके। दूसरी स्लाइड, इसका स्क्रीनशॉट लेना है तो इसको भी आप पॉज करके ले सकते हैं। ये तीसरी स्लाइड, हमने तीन स्लाइड डिस्कस कर ली है, तीनों का स्क्रीनशॉट लेना चाहे तो ले सकते हैं। चलिए अपन नेक्स्ट स्लाइड में चलते हैं। अभी तक हम किंग की बात कर रहे थे, अब हम बात करते हैं क्वीन की। क्वीन बोले तो रानी, क्वीन ऑफ फ्लावर, फूलों की रानी। देखो इंडिया के अंदर किंग ऑफ फ्लावर और क्वीन ऑफ फ्लावर दोनों ही श्रेणी में रोज ही पढ़े जाते हैं। हालांकि इंडिया के अंदर ये श्रेणी सिर्फ एज ए किंग दी हुई है रोज को, लेकिन यूरोपियन लोग हैं वो रोज को क्वीन ऑफ फ्लावर भी बोलते हैं, इसलिए हम क्वीन ऑफ फ्लावर भी रोज देखेंगे और किंग ऑफ फ्लावर भी किसको देखते हैं, रोज को ही देखते हैं। इसका विशेष ध्यान रखना। और अब आप कई जगह पढ़ते हैं कि क्वीन ऑफ फ्लावर है वो क्राइसेंथेमम, वो गलत पढ़ते हैं। क्वीन ऑफ फ्लावर नहीं है क्राइसेंथेमम, क्वीन ऑफ ईस्ट है। पूर्व की जो रानी है वो गुलदावदी यानी क्राइसेंथेमम है। पूर्व की जो रानी है यानी क्वीन ऑफ ईस्ट है, उसको उसको बोलते हैं, मतलब क्वीन ऑफ ईस्ट को बोल, क्वीन ऑफ ईस्ट गुलदावदी को बोलते हैं, क्राइसेंथेमम को बोलते हैं, ना कि क्वीन ऑफ फ्लावर बोलते हैं, ठीक है। और उसके अलावा जनरली एक ग्लेडियोलस भी आपने इधर उधर से पढ़ा होगा, तो उसका भी ध्यान रखना। क्वीन ऑफ बल्बस फ्लावर जो होता है ना, क्वीन ऑफ बल्बस फ्लावर जो होता है वो ग्लेडियोलस होता है। क्वीन ऑफ बल्बस फ्लावर, जो बल्बस फूल होते हैं उनकी रानी ग्लेडियोलस होता है। ईस्ट की रानी है, पूर्व की जो रानी है वो गुलदावदी यानी क्राइसेंथेमम होता है। बट किंग ऑफ फ्लावर है वो रोज है और क्वीन ऑफ फ्लावर है वो भी कौन है, रोज है। लेकिन इंडिया के अंदर किंग ऑफ फ्लावर के रूप में ही रोज को जाना जाता है, बट यूरोपियन अगर आपने फॉलो करें तो क्वीन ऑफ फ्लावर भी किसको बोला जाता है, रोज को बोला जाता है। तो ये आपको विशेष ध्यान रखना है। नेक्स्ट है क्वीन ऑफ बेवरेज, क्लियर हो गया ना। क्वीन ऑफ फ्लावर भी रोज ही कंसीडर्ड करते हैं और किंग ऑफ फ्लावर भी रोज ही कंसीडर्ड किया जाता है। और क्वीन ऑफ बल्बस फ्लावर यानी बल्बस फूलों की रानी ग्लेडियोलस है और क्वीन ऑफ ईस्ट यानी पूर्व की जो रानी है वो क्राइसेंथेमम यानी गुलदावदी है।
नेक्स्ट है क्वीन ऑफ बेवरेज क्रॉप, पेय पदार्थों की रानी। पेय पदार्थों की रानी कौन है? चाय है। और किंग ऑफ बेवरेज क्रॉप कौन है? पेय पदार्थों का राजा कौन है? कॉफी है। ये तो आप अच्छी तरह जानते होंगे। पेय पदार्थों का राजा तो कॉफी है और पेय पदार्थों की रानी है वो कौन है? चाय है। क्वीन ऑफ सीरियल, हमने किंग ऑफ सीरियल यानी अनाज वाली फसलों का राजा गेहूं को बोला था और रानी किसको बोलेंगे? मेज यानी मक्का को बोलेंगे। क्वीन ऑफ फोडर क्रॉप, चारे वाली फसलों की रानी, राजा बरसीम है और रानी कौन सा है? लूरसन, अल्फा अल्फा रिजका को बोलेंगे, ठीक है। क्वीन ऑफ फ्रूट, फलों की रानी, फलों का राजा तो आम था, मैंगो था, लेकिन फलों की जो रानी है वो मैंगोस्टीन है। कौन है? मैंगोस्टीन। मैंगो की पत्नी मैंगोस्टीन है ना, मैंगो राजा और मैंगोस्टीन रानी, याद रह जाएगा। आप ये भी देखते हैं कई जगह पे ये दिया होता है क्वीन ऑफ फ्रूट लीची, नहीं, क्वीन ऑफ सब ट्रॉपिकल फ्रूट सिर्फ लीची है। क्वीन ऑफ सब ट्रॉपिकल फ्रूट है उसमें केवल क्या है? लीची है। लेकिन अगर क्वीन ऑफ फ्रूट पूछे तो पक्का मैंगोस्टीन होगा। क्वीन ऑफ फ्रूट पूछे तो मैंगोस्टीन है और क्वीन ऑफ सब ट्रॉपिकल फ्रूट पूछे तो फिर कौन सा होगा? लीची होगा, ध्यान रखिएगा। नेक्स्ट अपने बात करें क्वीन ऑफ ऑयल सीड यानी तिलहनी फसलों का रा-, रानी। राजा तो मूंगफली पढ़ लिया था और क्वीन ऑफ ऑयल सीड यानी तिलहनी फसलों की रानी है सेसम यानी तिल होता है। क्वीन ऑफ पल्सेज यानी, अ, जो दलहनी फसलें हैं उनकी रानी कौन है? राजा तो चना था, ग्राम था, रानी है वो कौन है? पी है ना, मटर। मटर भी कौन सी? फील्ड पी है ना, जिसको आप पाइसम स्टाइवम वेराइटी ऑर्वेंसिस पढ़ते हैं। तो फील्ड पी है वो क्वीन ऑफ पल्सेज के अंदर आती है यानी दलहनी फसलों की रानी है। Queen of spices, queen of spices यानी मसालों की रानी। मसालों का राजा कौन था? ब्लैक पेपर है ना, पेपर नाइग्रम जिसको आप बोलते हैं। और क्वीन ऑफ स्पाइसेज कौन है? स्मॉल कार्डिमम जिसको आप अल्ट्रा कार्डिमम बोलते हैं ना, छोटी इलायची। क्वीन ऑफ नट यानी जो, अ, मेवे हैं उनकी रानी। राजा तो कौन था? अखरोट था। रानी है वो कौन है? रानी है वो पेकन नट है। रानी है वो कौन है? पेकन नट है। यहाँ पी नट लिखा हुआ है, पी नट नहीं लिखना है, पेकन नट है, ठीक है, पेकन नट है, ये टाइपिंग मिस्टेक है। क्वीन ऑफ नट यानी मेवों की जो रानी है वो कौन है? पेकन नट है, ठीक है। अगर स्क्रीनशॉट लेना है तो ले लीजिए, बट ध्यान रखिएगा क्वीन ऑफ नट कौन है? पेकन नट है, इसका भी ध्यान रखना आपको, ये गलती मत कर देना। चलिए नेक्स्ट अगले क्वेश्चन में चलते हैं। अब बात हो रही है यहाँ पे पुअर मैन टॉनिक की, है ना, गरीब आदमी की औषधि। और गरीब आदमी की औषधि है करेला। करेला डायबिटीज पेशेंट के लिए बहुत बढ़िया है। करेला है आरबीसी का लेवल स्तर लेवल बढ़ाने के लिए बढ़िया है, ठीक है। तो जो करेला है उसको पुअर मैन टॉनिक यानी गरीब आदमी की औषधि के रूप में जाना जाता है। पुअर मैन पल्सेज, गरीब आदमी की दाल, गरीब आदमी की दाल कुल्थी को बोलते हैं यानी हॉर्स ग्राम को बोलते हैं। गरीब आदमी की दाल हॉर्स ग्राम या कुल्थी को बोला जाता है। नेक्स्ट है एप्पल ऑफ ट्रॉपिक्स, उष्ण का सेब, एप्पल ऑफ ट्रॉपिक्स यानी उष्ण का सेब। दूसरा है किंग ऑफ ट्रॉपिकल फ्रूट, उष्ण फलों का राजा, उष्ण फलों का राजा। और उसके अलावा पुअर मेंस एप्पल यानी गरीब आदमी का सेब है वो किसको कहा जाता है? अमरूद को कहा जाता है। और गरीब आदमी का फल किसे कहेंगे? बेर को, जैसा पीछे बताया। और गरीब आदमी का सेब है वो कौन है? अमरूद है। नेक्स्ट है मेरिकल क्रॉप्स या बैकबोन ऑफ अमेरिका, या फिर हम इसको बोलते हैं ड्रोसोफिला ऑफ क्रॉप प्लांट्स, यानी मेरिकल जादुई फसल, अमेरिका की रीढ़ की हड्डी। उसके अलावा ड्रोसोफिला ऑफ क्रॉप प्लांट्स है ना, फसलों की जो ड्रोसोफिला है वो किसे कहा जाता है? मेज को कहा जाता है। क्यों? क्योंकि इसकी उत्पादकता बहुत है, इसकी प्रोडक्टिविटी बहुत है। और आपको पता ही है सबसे ज्यादा अमेरिका यूएसए में ही मक्का होता है, इसीलिए अमेरिका की बैकबोन इसे कहा जाता है। नेक्स्ट है वंडर क्रॉप। वंडर क्रॉप बोले तो अद्भुत फसल है ना। सुसाइडल क्रॉप यानी आत्मघाती फसल। गोल्ड ऑफ अमेरिका, अमेरिका का सोना। उसके अलावा सिड्रेला क्रॉप, उसके अलावा येलो जेबल, उसके अलावा गोल्डन बीन यानी सुनहरी बीन, और उसके अलावा अपने बात करें पुअर मैन मीट यानी गरीब आदमी का मांस, उसके अलावा बोनलेस मीट यानी बिना हड्डी का मांस, उसके अलावा पुअर मैन लैंड क्रॉप यानी गरीब आदमी के खेत की फसल। दोबारा से हम बात कर लेते हैं, बहुत सारे नाम हो गए, भूल न गए हो। अद्भुत फसल यानी वंडर क्रॉप, आत्मघाती फसल यानी सुसाइडल क्रॉप, अमेरिका का सोना गोल्ड ऑफ अमेरिका, सिड्रेला की फसल सिड्रेला क्रॉप, पीला गहना यानी येलो जेवल, उसके अलावा गरीब आदमी का मांस यानी पुअर मेंस मीट, उसके अलावा हड्डी रहित मांस यानी बोनलेस मीट, गरीब आदमी की जमीन की फसल यानी पुअर मैन लैंड क्रॉप किसको कहा जाता है? सोयाबीन को कहा जाता है। इसे कहेंगे सोयाबीन, है ना। और इंडिया के अंदर सोयाबीन, सनफ्लावर और safflower modern oil seed crop है, यानी आधुनिक तिलहनी फसलें हैं, बाकी सब ट्रेडिशनल है। सोयाबीन, सनफ्लावर और सेफ्लावर, इन तीनों को ही मॉडर्न ऑयल सीड क्रॉप बोला जाता है। बाकी सभी तिलहनी फसलों को ट्रेडिशनल बोला जाता है, यानी पारंपरिक बोला जाता है। वंडर ट्री के नाम से यानी अद्भुत पेड़ के नाम से किसको जाना जाता है? वंडर ट्री के नाम से नीम को जाना जाता है। वैसे नीम के बहुत सारे नाम हैं, है ना। एक तो 21वीं सदी का पेड़ भी बोलते हैं, और इसके अलावा रोगाणु व कीटाणुनाशक पेड़ भी इसको बोला जाता है, चमत्कारी पेड़ के रूप में भी इसको जाना जाता है। तो कई सारे नाम है नीम के, लेकिन जो एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट है मैं सिर्फ उन्हीं की बात करने वाला हूं। ये इतने नाम आपको लग रहे होंगे बहुत सारे नाम है, अरे बहुत सारे सिनोनिम्स दिए हुए हैं ना, हमने तो बहुत सारों को क्या किया, सॉर्ट आउट किया है ताकि हम याद कर पाए। नेक्स्ट है अगला ड्रोट अवॉइडेंस क्रॉप या पुअर मैन फूड क्रॉप, यानी जो सूखे को दूर भगाती है, यानी सूखे से बच के चलती है, सूखे में उग जाती है और सूखे से प्रभावित नहीं होती। तो ड्रोट अवॉइडेंस क्रॉप यानी सूखा बचाव फसल, पुअर मैन फूड यानी गरीब आदमी का भोजन या गरीब आदमी की फसल, यानी बोलते हैं पियरल मिल्ट यानी बाजरा को बोला जाता है। किसको बोलते हैं? बाजरा को बोला जाता है। और वैसे इसको जनरली क्या है, फेमाइन क्रॉप्स के नाम से भी जाना जाता है। अकाल के दौरान जो स्टॉक के रूप में काम आती है वो बाजरा ही आता है। नेक्स्ट है केमल ऑफ डेजर्ट यानी जो मरुस्थल है उसका ऊंट या केमल क्रॉप के नाम से जाना जाता है, वो है सोरगम। सोरगम बोले तो ज्वार। केमल क्रॉप के नाम से कौन जाना जाता है? सोरगम यानी ज्वार जाना जाता है। पुअर मैन डिजीज किसे कहा जाता है? गरीब आदमी का रोग किसे कहते हैं? बैक्टीरियल लीफ ब्लाइट यानी जीवाणु पत्ती धब्बा रोग को बोलते हैं, जीवाणु पत्ती झुलसा रोग को, जीवाणु पत्ती झुलसा रोग को कहा जाता है। रिच मैन डिजीज अमीर आदमी का रोग है, वो ब्लास्ट को कहा जाता है। किसको कहते हैं? ब्लास्ट रोग को कहते हैं। नेक्स्ट है कल्प वृक्षा या ट्री ऑफ हेवन किसे बोला जाता है? कल्प वृक्षा या ट्री ऑफ हेवन, वैसे तो नारियल के बहुत सारे नाम है, लेकिन दो जो पॉपुलर है वो बता रहा हूं, कल्प वृक्षा और ट्री ऑफ हेवन है, वो कोकोनट यानी नारियल को कहा जाता है। उसके अलावा मेरिकल ट्री जो है, मेरिकल ट्री है वो सुबबुल को कहा जाता है। सुबबुल लेग्यूमिनेसी कुल का पौधा है, सॉरी पेड़ है, और ये सोशल फॉरेस्ट्री में बहुत लगाया जाता है, बहुत इंपॉर्टेंट है। और इसका जो बॉटनिकल नेम होता है वो ल्यूसिनिया ल्यूकोफिलिया होता है, ल्यूसीफोलिया, ल्यूसिनिया ल्यूसीफोलिया। तो ल्यूसिनिया ल्यूसीफोलिया जो है वो एक लेग्यूम ट्री है और इसको फाइव एफ ट्री के नाम से भी जानते हैं। किस नाम से जानते हैं? फाइव एफ ट्री के नाम से सुबबुल को। ये सोशल फॉरेस्ट्री के अंदर सबसे ज्यादा लगाया जाने वाला पेड़ है और बहुत ही बढ़िया है। फाइव एफ का मतलब क्या होता है? फूड, फूड यानी भोजन, दूसरा कौन सा? फोडर, पहला फूड, दूसरा कौन सा? फोडर, तीसरा कौन सा अपने बोलेंगे? फूड फोडर फ्यूल। फूड यानी भोजन देता है, उसके अलावा फोडर यानी पशुओं को चारा देता है, और तीसरा हमने कौन सा बोला? फ्यूल। फ्यूल बोले तो जलाने के लिए लकड़ी देता है, ईंधन देता है। उसके अलावा फर्टिलिटी, फर्टिलिटी कैसे? लेग्यूम है, नाइट्रोजन फिक्सेशन करता है, सॉइल की फर्टिलिटी इनहांस करता है। और पांचवा फर्नीचर। तो कितने एफ हो गए? पांच। एक कौन सा था? फूड, दूसरा कौन सा था? फोडर, तीसरा कौन सा है? फ्यूल, चौथा कौन सा है? फर्टिलिटी, और पांचवा कौन सा है? फर्नीचर। तो इसको फाइव एफ ट्री के नाम से भी जानते हैं। किस नाम से जानते हो आप इसको? फाइव एफ ट्री के नाम से जानते हैं। सोशल फॉरेस्ट्री के अंदर बहुत ही शानदार पेड़ है सामाजिक वानिकी के अंदर। नेक्स्ट है soil restorer crop. Soil restorer crop है वो नेपियर घास को बोलते हैं।
Soil restorer crop है वो नेपियर घास को बोलते हैं, वैसे रिस्टोरर क्रॉप है वो सारी की सारी लेग्यूम है। जो मिट्टी की उर्वरा क्षमता को बढ़ाती है उसको रिस्टोरर क्रॉप बोलते हैं। और सभी लेग्यूम है राजमा को छोड़ के, क्योंकि आपको पता है कि राजमा नाइट्रोजन फिक्सेशन नहीं करता है, नाइट्रोजन स्थिरीकरण नहीं करता है, तो राजमा को छोड़ के सारे के सारे जो लेग्यूम्स है उनको हम क्या बोलते हैं, रिस्टोरर क्रॉप बोलते हैं। Soil restorer crop particular Napier घास को बोलते हैं। वेजिटेबल मीट या ब्लैक आइड पी या लोबिया किसको बोला जाता है, काउ पी यानी चंवला को बोला जाता है। Vegetable meat, black eyed pea और लोबिया काउ पी को बोला जाता है। और पुअर मैन मीट और बोनलेस मीट सोयाबीन को बोला जाता है। उसके अलावा वेजिटेरियन मीट है वो जैक फ्रूट को बोला जाता है। जैक फ्रूट बोले तो कटहल को, वेजिटेरियन मीट जैक फ्रूट यानी कटहल। और वेजिटेबल मीट किसको बोला जाता है, वेजिटेबल मीट काउपी को। पुअर मैन मीट किसको, सोयाबीन को। बोनलेस मीट किसको, सोयाबीन को। क्यों बोला जाता है, क्योंकि ये सभी प्रोटीन के धनी स्रोत है, है ना, प्रोटीन के धनी स्रोत है इसलिए। तो सोया इसमें काउपी में तो 23 परसेंट के आसपास ही प्रोटीन होती है, लेकिन सोयाबीन में तो 40 से 45 या एक्यूरेट की बात करते हैं तो कितना होता है, 42 परसेंट होता है। उसके अलावा जो मशरूम है, मशरूम को भी वेजिटेरियन मीट बोलते हैं। मशरूम है उसमें भी तो प्रोटीन 33 परसेंट होता है ना, मशरूम होती है उसमें भी तो प्रोटीन 33 परसेंट होता है, तो उसको भी वेजिटेरियन मीट के नाम से जानते हैं। जैक फ्रूट को भी वेजिटेरियन मीट के नाम से जाना जाता है। चले नेक्स्ट स्लाइड में इसका स्क्रीनशॉट लेना है तो आप इसका स्क्रीनशॉट ले सकते हैं, ठीक है। चले नेक्स्ट, नेक्स्ट है मेट बीन। नेक्स्ट है अपना मेट बीन, मटकी bean, Turkish gram, dew bean. ये सब किसके लिए बोले जाते हैं, ये बोले जाते हैं मोठ के लिए, है ना। मेट बीन बोलते हैं, मटकी बीन बोलते हैं, तुर्किश बीन बोलते हैं और ड्यू बीन बोलते हैं। किसको, मोठ को। इंडियन सोयाबीन क्लस्टर बीन को यानी ग्वार को बोला जाता है। इंडियन सोयाबीन क्लस्टर बीन ग्वार को बोला जाता है। ग्वार के दाने में बहुत प्रोटीन होता है, 45 परसेंट के आसपास प्रोटीन होता है, इसीलिए तो इसको जो एनिमल फीड होता है उसके बनाने के काम में लेते हैं। पशुओं के लिए प्रोटीन का बहुत बढ़िया सोर्स है। मेरिकल राइस यानी विश्व के धान का चमत्कारी, विश्व की चमत्कारी धान किसे कहा जाता है? विश्व का चमत्कारी मेरिकल राइस ऑफ वर्ल्ड, विश्व का चमत्कारी धान। आप अब अच्छी तरह से जानते हैं विश्व का चमत्कारी धान धान की I R आठ वेराइटी यानी किस्म को कहते हैं। Miracle rice of India, Bharat का चमत, चमत्कारी धान कौन सा है? जया, जो वो जो I R आठ से भी बढ़िया है। भारत का चमत्कारी चमत्कारी धान है वो जया है, वो I R आठ से भी बढ़िया है। नेक्स्ट है वंडर केन।
वंडर केन बोले तो अद्भुत गन्ना, वंडर केन बोला जाता है स्टूडेंट सीओ 671 को और सीओ 419 वेराइटी को। जो गन्ने की सीओ 671 और सीओ 419 वेराइटी है उनको वंडर केन के नाम से जाना जाता है। नेक्स्ट है high solar energy converter crop है वो शुगर बीट यानी चुकंदर को बोलते हैं। High solar energy converter crop जो है वो शुगर बीट को बोला जाता है, यानी सोलर एनर्जी लेकर फोटोसिंथेसिस उससे करके और ज्यादा एनर्जी रखने वाली जो फसल है वो चुकंदर को कहते हैं। वैसे एनर्जी क्रॉप के अंदर तो शुगर केन गन्ना आता है, मेज आता है और ग्रासेज आती है, ठीक है, लेकिन high solar energy convert crop है वो शुगर बीट को बोलते हैं। बायो एनर्जी प्लांट या जिसको अपने क्या है बायोडीजल प्लांट या जैव ईंधन पौधा जिसको बोलते हैं वो कौन सा है, जेट्रोफा। और एनर्जी क्रॉप, देखो बायोडीजल प्लांट का मतलब तो होता है उससे ऑयल एक्सट्रैक्ट करके उस तेल को ईंधन के रूप में काम में लेते हैं, वो बायोडीजल क्रॉप या फिर बायो एनर्जी प्लांट कहलाता है, वो है जेट्रोफा रतनजोत। और एनर्जी क्रॉप की बात करें तो शुगर केन और मेज सबसे इंपॉर्टेंट है, ध्यान रखिएगा। चलिए next crop, next sorry next slide में चलते हैं। इसका भी अगर आपको स्क्रीनशॉट लेना है तो आप ले लीजिए। नेक्स्ट अपने बात करते हैं ब्राउन गोल्ड। देखिए ब्राउन गोल्ड है वो किसको बोला जाता है, डेड प्यूपा ऑफ सिल्कवर्म। जो रेशम कीट है उसका जो मृत प्यूपा होता है उसको भूरा सोना कहते हैं। व्हाइट गोल्ड सफेद सोना आपको बता दिया कपास को कहा जाता है। ब्लैक गोल्ड काला सोना है वो अफीम को कहते हैं, और उसके अलावा काला सोना केंचुए की खाद को भी कहते हैं, है ना। काला सोना जो है ब्लैक गोल्ड है वो अफीम को कहते हैं, उसके अलावा केंचुए की खाद को भी कहा जाता है, ठीक है। उसके अलावा अपने बात करें ग्रीन गोल्ड यानी हरा सोना बांस को कहते हैं, आप अच्छी तरह से जानते हैं। और सोना खाद है वो कैल्शियम अमोनियम नाइट्रेट को कहते हैं, जिसको आप किसान खाद भी कहते हैं ना, सोना खाद या फिर किसान खाद केन, कैल्शियम अमोनियम नाइट्रेट, जिसमें नाइट्रोजन 25% और पूर्णतः उदासीन उर्वरक के रूप में भी इसको जाना जाता है। चले नेक्स्ट अपने अगला है एग प्लांट। एग प्लांट बोले तो ब्रिंजल, ब्रिंजल बोले तो बैंगन, है ना, एग प्लांट बैंगन को कहते हैं। नेक्स्ट अपने बात करें फेमाइन रिजर्व्स। फेमाइन रिजर्व्स यानी अकाल के दौरान जो स्टॉक का काम करता है वो कौन करता है, मिलेट करता है। क्या मिलेट बोले तो बाजरा। फूड ऑफ गॉड भगवान का भोजन कहुआ को बोलते हैं, कोकोआ। कोकोआ को हिंदी में बोलते हो आप कहुआ, है ना। एक बेवरेज क्रॉप है, पेय पदार्थों वाली फसल है, लेकिन आजकल कॉफी, चॉकलेट, सॉरी कॉफी क्या चॉकलेट है और उसके अलावा आइसक्रीम वगैरह है, उनके बनाने में काम आती है। नेक्स्ट है पुअर मैन ऑरेंज, गरीब आदमी का संतरा, है ना।
ये तो बात बोली जाती है भारत के अंदर। उसके बाद में हम बात करें लव ऑफ एप्पल यानी सेब का प्यार, ये बात बोली जाती है इंग्लैंड में। नंबर वन प्रोसेसिंग वेजिटेबल यानी सबसे ज्यादा प्रसंस्कृत की जाने वाली सब्जी। उसके अलावा भेड़िए का सेब, वुल्फ एप्पल, और उसके अलावा विलायती बैंगन, ये सब बातें बोली जाती है टमाटर के लिए। तो टमाटर क्या है? पुअर मैन ऑरेंज, गरीब का संतरा है। लव ऑफ एप्पल, सेब का प्यार है। नंबर वन प्रोसेसिंग वेजिटेबल यानी सबसे ज्यादा प्रसंस्कृत की जाने वाली सब्जी है। वुल्फ एप्पल यानी भेड़िए का सेब है। विलायती बैंगन, ये सब टमाटर के लिए है ना। नेक्स्ट है पुअर मैन सब्स्टिट्यूट्स फॉर घी, गरीब आदमी का घी या गरीब आदमी के घी का विकल्प किसको कहा जाता है? तिल के तेल को कहा जाता है। गरीब आदमी का घी या गरीब आदमी के घी का विकल्प किसे कहा जाता है? तिल के तेल को कहा जाता है। उसके अलावा मेरिकल ऑफ चाइना या miracle fruit of China kiwi fruit को कहते हैं। मेरिकल फ्रूट ऑफ चाइना यानी चाइना, चीन का चमत्कारी फल कीवी फल को कहा जाता है। और इसके अलावा इसको चाइनीज गूसबेरी के नाम से भी जानते हैं, चाइनीज गूसबेरी के नाम से भी जानते हैं। और इंडियन गूसबेरी किसे कहते हैं? आंवला को कहते हैं। इंडियन गूसबेरी है वो आंवला को कहते हैं और चाइनीज गूसबेरी है वो कीवी फल को कहा जाता है। नेक्स्ट अपने बात करें पुअर मैन सीरियल्स, गरीब आदमी का जो अनाज है, सीरियल्स पूछा गया। गरीब आदमी का भोजन तो बाजरा है, गरीब आदमी की फसल भी बाजरा है, गरीब आदमी का मित्र आलू है, लेकिन यहां पूछा गया है पुअर मैन सीरियल, गरीब आदमी का अनाज वो है रागी, जिसको आप बोलते हैं फिंगर मिलेट, है ना, रागी या फिंगर मिलेट बोलते हैं। नेक्स्ट है पुअर मैन रूट क्रॉप्स, गरीब आदमी की जड़ वाली फसल। गरीब आदमी की जड़ वाली फसल है कसावा, जिसको आप टेपोइका भी कहते हैं। पुअर मैन गोल्ड यानी गरीब आदमी का सोना, गरीब आदमी का सोना पायराइट खनिज को कहते हैं। सॉइल पढ़ते हैं उसमें पूछा जाता है। Man made fruit, man made fruit है वो कौन कौन सा है? एक तो एटमोया है, दूसरा कौन सा है? स्ट्रॉबेरी है, और तीसरा है वो कौन सा है? किन्नू। ये तीनों ही मानव निर्मित फल कहलाते हैं। जैसे आप मानव निर्मित अनाज कौन सा पढ़ते हैं? ट्रिटिकेल, वैसे ही मानव निर्मित फल कौन सा है? एटमोया है, स्ट्रॉबेरी है और किन्नू है। उसके अलावा मैन मेड सीरियल, मानव निर्मित अनाज कौन सा है? ट्रिटिकेल है। आप अच्छी तरह से जानते हैं कि रिम्पू ने 1890 में स्केल सीरियल और गेहूं का क्रॉस करवा के ट्रिटिकेल पैदा किया था। 1890 में स्केल सीरियल यानी राई जिसको बोलते हैं और उसका क्रॉस करवाया गया गेहूं के साथ, दोनों ही पोएसी कुल के हैं और इनका क्रॉस करवा के ट्रिटिकेल तैयार किया गया था। मैन मेड वेजिटेबल यानी मानव निर्मित सब्जी है वो किसे कहा जाता है? रुताबागा को कहा जाता है। किसको कहते हैं? रुताबागा को कहते हैं।
हो गया अभी स्क्रीनशॉट, बढ़े आगे। अब देखो थोड़ा सा क्रॉस कई बार इंपॉर्टेंट होता है, वैसे तो सिनोनिम ही पढ़ना था इस लेक्चर में, अपने सिनोनिम ही पूरे कर पाते तो बहुत अच्छी बात थी, लेकिन फिर भी एटमोया को लक्ष्मण फल कहते हैं, एटमोया को लक्ष्मण फल कहते हैं। और इसका जो क्रॉस है वो क्या है, एनोना, एनोना, एनोना ये अनानास के जो वंश है उनका वंश है ना, जीनस है। और जो इसका क्रॉस है वो एनोना चेरमोला और उसके अलावा एनोना स्क्यूमोसा है। एनोना स्क्यूमोसा कौन सा होता है, सीताफल होता है। अनोना और चेरीमोला जो होता है वो कौन सा होता है, हनुमान फल होता है। ठीक है, हनुमान फल है और ये सीताफल है। एनोना चेरेमोला और एनोना स्क्यूमोसा के क्रॉस से लक्ष्मण फल तैयार हुआ है। ठीक है, हनुमान फल और सीताफल के क्रॉस से ये तैयार किया गया है। सीताफल को आप शुगर एप्पल के नाम से भी जानते हैं और जो हनुमान फल है उसको चेरमोया के नाम से भी जानते हैं, चेरीमोया के नाम से भी जानते हैं। स्ट्रॉबेरी है, ये भी मानव निर्मित फल है। इसमें किस किस का क्रॉस करवाया गया, फरगेरिया वर्जीनियाना और फरगेरिया चिलिनियोसिस के का क्रॉस करवाया गया। फरगेरिया वर्जीनियाना और फरगेरिया चिलोनेंसिस का क्रॉस करवाया गया है और इन दोनों के क्रॉस से स्ट्रॉबेरी बना है। किन्नू तो आप जानते ही हैं, किन्नू का क्रॉस किंग यानी सिट्रस नोबिलस और विलो लीफ यानी citrus deliciosa. King into willow leaf, king into willow leaf, king बोले तो सिट्रस नोबिलस और विलो लीफ बोले तो सिट्रस डिलिकोसा, इन दोनों का क्रॉस करवाया। किसने करवाया था ये क्रॉस करवाया था एच बी फ्रोस्ट ने। कब करवाया था, 1915 के अंदर करवाया था। कहां पर करवाया था, University of California research centre है ना, वहां पे करवाया था। University of California research centre California के अंदर एच बी फ्रोस्ट ने 1935 में किन्नू तैयार किया। लेकिन किन्नू को इन्होंने एज ए वेराइटी कब रिलीज किया था, 1935 में रिलीज किया था। और भारत में कब इंट्रोड्यूस हुआ था, 1959, उन्नीस सौ उनसठ के अंदर ऑफिशियली इंट्रोड्यूस हुआ था। अनऑफिशियली पहले ही इंट्रोड्यूस हो गया था, अनऑफिशियली पहले इंट्रोड्यूस हो गया था, ऑफिशियली उन्नीस सौ उनसठ को इंट्रोड्यूस हुआ था। तो ये भी आपको अच्छे से ध्यान रखना है। उसके अलावा कुछ और क्रॉप्स के भी सिनोनिम की अपने बात कर लेते हैं। यहाँ पे सेंचुरी प्लांट यानी शताब्दी फल किसे कहा जाता है? शताब्दी का पौधा यानी मतलब 100 साल जो जीवित रहता है वो डेट पाम है यानी खजूर है। डेथ केप मसूर जो मशरूम है उसके लिए बोला जाता है। डेथ केप एक मशरूम है जो जहरीली मशरूम है। और कौन सी मशरूम है वो? एमिनिटा। कौन सी मशरूम है? एमेनिटा। पहले भी मैं क्विज के अंदर आप लोगों को करवा चुका हूं, फोटो भी दिखा चुका हूं। एमेनिटिया जो मशरूम होती है ये बहुत घातक होती है, मृत्यु का भी कारण बन सकती है, इसलिए इसको डेथ केप के नाम से जानते हैं। लार्जेस्ट फ्लावर जो है वो रिफ्लेसिया है और स्मॉलेस्ट फ्लावर कौन सा है आपको क्विज में करवाया हुआ है, इससे मिलता जुलता ही नाम है वुल्फिया ना। लार्जेस्ट फ्लावर है वो तो है रिफ्लेसिया और जो स्मॉलेस्ट है वो कौन सा है? वुल्फिया है।
अर्थ स्टार यानी धरती का तारा किसे कहा जाता है? धरती का तारा एक फंगस है जिसका नाम है गेस्ट्रम। क्या नाम है? गेस्ट्रम को कहा जाता है, एक फंगस है। उसके अलावा हम बात करें स्केट फंजाई, स्केट फंजाई यानी जो एक तरह से गुप्त कवक है वो किसे कहा जाता है? पसिलोसाइब को कहा जाता है। ये भी एक फंगस है, पसिलोसाइब को कहा जाता है। ब्लैक मोल्ड यानी जो ब्लैक मोल्ड होती है, काली मोल्ड होती है, वो बोलते हैं एस्परजिलस नाइगर को बोलते हैं। और ब्लू मोल्ड है वो किसको बोला जाता है? न्यूरोस्पोरा को बोला जाता है। ब्लू जो मोल्ड है वो न्यूरोस्पोरा को कहा जाता है। अब देखिए यहां से इतने जो हम आज डिस्कस कर रहे हैं, कोई ना कोई एक आधा क्वेश्चन आपके एग्जाम में पक्का फंसता ही फंसता है। नेक्स्ट है ब्लैंकेट फ्लावर। ब्लैंकेट यानी ये समझ लो चद्दर की तरह फैल जाता है पूरे का पूरा, है ना। तो ब्लैंकेट फ्लावर है वो किसे कहा जाता है? यानी कंबल फूल किसे कहा जाता है? गिलार्डिया को कहा जाता है। मंकी जैक के नाम से किसको जानते हैं? जैक फ्रूट को जानते हैं। मंकी जैक के नाम से किसको जानते हैं? जैक फ्रूट को जानते हैं। और इसको भी पुअर मैन फूड के रूप में जाना जाता है, गरीब आदमी के भोजन के रूप में जाना जाता है। इसके अलावा इसको वेजिटेरियन मीट भी कहते हैं, मैंने आपको आप बताया ही था। चाइनीज फिग है वो बेर को कहा जाता है, चाइनीज फिग बेर को कहा जाता है, शुरू में ही हमने बात की थी। स्टार एप्पल है ना, स्टार एप्पल यानी तारा सेब है वो फालसा को कहते हैं, और स्टार फ्रूट केरम्बोला को कहते हैं। स्टार फ्रूट या पांच कोने वाला फल या फाइव कॉर्नर फ्रूट है वो केरम्बोला को कहते हैं। स्टार एप्पल तो फालसा है, लेकिन अगर आपसे पूछ ले स्टार फ्रूट कौन सा है तो कौन सा होगा? फालसा। और स्टार सॉरी स्टार फ्रूट है वो केरम्बोला है। स्टार फ्रूट, स्टार फ्रूट है वो कौन सा है? केरम्बोला। इसको फाइव कॉर्नर फ्रूट भी बोलते हैं। स्टार फ्रूट या फाइव कॉर्नर फ्रूट है केरम्बोला। और स्टार एप्पल पूछ ले तो कौन सा है? फालसा है। स्पोडिला प्लम, स्पोडिला प्लम स्पोटा को बोलते हैं। किसको बोलते हैं? स्पोटा बोले तो चिक्कू को बोलते हैं। फैंसी फ्रूट है ना, फैंसी फल या फिर लूज स्किन ऑरेंज जिसको बोलते हैं, फैंसी फ्रूट या लूज स्किन ऑरेंज जो है वो बोला जाता है संतरा को, यानी मैंड्रिन को बोला जाता है। Black palm, Java palm, Indian blackberry, black palm, Indian blackberry, Java palm के नाम से जाना जाता है जामुन, और इसको एंटी डायबिटिक फ्रूट भी कहते हैं। क्या बोलते हैं? एंटी डायबिटिक फ्रूट बोलते हैं। और आप अच्छी तरह से जानते हैं कि ये डायबिटीज को कम करने में बहुत बड़ा रोल प्ले करता है। नेक्स्ट अपने बात करें इंडियन गूसबेरी, मैंने आपको पहले ही बताया था, आंवला को कहते हैं, अमृतफला के नाम से भी इसको जाना जाता है। विलायती पालक स्पिनच को बोलते हैं ना, स्पिनिका ओलेरेशिया को। बटर बीन जो है वो लिम्बा बीन को बोलते हैं, बटर बीन है ना, आ, एक तरह से हम कह सकते हैं मक्खन बीन, वो लिमा बीन को बोलते हैं।
अयुबरेजिन जो है, अयुबरेजिन जो है वो किसको कहा जाता है? बैंगन को कहा जाता है। नेक्स्ट अपने बात करें किडनी बीन, किडनी के शेप की होती है इसलिए kidney bean, snap bean, king of nutrients, common bean, उसके अलावा नेवी बीन, उसके अलावा हैरिकोट बीन, ये फ्रेंच बीन यानी राजमा को कहा जाता है। देखो kidney bean, snap bean, king of nutrients यानी पोषण का राजा जिसको बोलते हैं, कॉमन बीन यानी सामान्य बीन, नेवी बीन और हरिकट बीन है ना, ये सब फ्रेंच बीन या राजमा को कहा जाता है। नेक्स्ट अपने बात करें पिछली स्लाइड की, अगर स्क्रीनशॉट लेना है तो आप ले सकते हैं, इससे पहले वाली भी ले सकते हैं, ये आपको मौका नहीं मिला होगा, ले लीजिए स्क्रीनशॉट, इसका भी स्क्रीनशॉट लेना है तो आप ले सकते हैं। चलिए नेक्स्ट अपने बात करें और जो सिनोनिम्स है उनकी, इंडियन बीन या लबलब बीन है वो डोलीचस बीन को कहते हैं। हॉर्स या फेबा बीन है वो ब्रोड बीन को कहा जाता है, घोड़ा बीन या फेबा बीन ब्रोड बीन को कहते हैं। पोटेटो बीन, आलू बीन या फिर मिश्री खांड जो है वो याम बीन को कहते हैं। किसको कहते हैं? याम बीन को कहते हैं। पोटेटो बीन या मिश्री खंड किसको बोलते हैं? याम बीन को। ब्लेसम पियर या बिटर कुकुम्बर, ब्लेसम पियर या फिर क्या है ब्लस बाल सॉरी ब्लसम क्या बालसम पियर या फिर बिटर कुकुम्बर, बालसम पियर या बिटर कुकुम्बर करेला को यानी बिटर गार्ड को कहते हैं। वेजिटेबल ऑफ इम्यूज वैल्यूज, जो इम्यूनिटी वैल्यू को बढ़ाती है, रोग प्रतिरोधक क्षमता को बढ़ाने वाली है ना, इम्यूज वैल्यू यानी एक अपार महत्व वाली सब्जी या फिर रोग प्रतिरोधक क्षमता बढ़ाने वाली जो सब्जी है वो पंपकिन कद्दू को कहते हैं। वैक्स या व्हाइट गार्ड है, वैक्स या व्हाइट गार्ड है जो एस गार्ड को बोलते हैं, जिससे अपने जनरली कैंडी बनाकर खाते हैं। ये कैंडी बनाने के लिए सबसे बढ़िया फ्रूट होता है। कैंडी बनाने के लिए सबसे बढ़िया क्या होता है? पेठा। पेठा बोले तो एस गार्ड, जिसको वैक्स गार्ड या व्हाइट गार्ड के नाम से जानते हैं। स्विस कार्ड या फिर बीट लीफ, स्विस कार्ड या फिर बीट लीफ किसे कहते हैं? पालक को कहते हैं। हॉर्स रेडिश ट्री है ना, horse radish tree, horse radish tree है वो ड्रम स्टिक यानी सुहांजना को कहते हैं। ड्रम स्टिक बोले तो सुहांजना, मेडिसिनल वैल्यू बहुत अच्छी है, बहुत पॉपुलर है। हॉर्स रेडिश ट्री यानी ड्रम स्टिक को कहा जाता है, ठीक है। इसके अलावा आपको इसका स्क्रीनशॉट लेना है तो आप ले सकते हैं। नेक्स्ट है, बहुत सारे उपनाम है ना, बहुत सारी क्रॉप्स भी अपने, तो बहुत सारे उपनाम भी अपने को देखने को मिलेंगे, ठीक है। अभी हम तीन और स्लाइड का डिस्कस करेंगे, उसके बाद कुछ जो बच जाएंगे उसको कभी नेक्स्ट सेशन के अंदर डिस्कस करेंगे।
नेक्स्ट है अपना होलसम फ्रूट, है ना। होलसम फ्रूट यानी संपूर्ण खाद्य पदार्थ किसको कहा जाता है? मस्क मेलन को यानी खरबूज को कहा जाता है। संपूर्ण खाद्य पदार्थ मस्क मेलन को यानी होलसम फ्रूट मस्क मेलन को कहते हैं। किंग ऑफ एनुअल फ्लावर्स, जो एक वर्षीय पुष्पीय पौधे हैं उनका जो राजा है वो पेंसी को कहते हैं। किसको कहते हैं? पेंसी को कहते हैं। लवर्स चेन, है ना, लवर्स चेन जो है वो किसको कहते हैं? अपने कोरल वाइन को कहा जाता है। बुद्धा ट्री, है ना, उसके अलावा religious tree of India, Bharat का धार्मिक वृक्ष, और उसके अलावा इनलाइटमेंट प्लांट यानी ज्ञान का वृक्ष है वो किसे कहा जाता है? पीपल को कहा जाता है। एक तो भारत का धार्मिक पेड़ कहते हैं, एक बौद्ध वृक्ष कहते हैं, एक ज्ञान का पेड़ कहते हैं। किसको? पीपल को कहते हैं। बौद्धिस्ट ट्री बोलते हैं, ट्री ऑफ एनलाइटमेंट बोलते हैं, और इसके अलावा रिलीजियस ट्री ऑफ इंडिया बोलते हैं। किसको? पीपल को। उसके अलावा पेकोक जो है, मोर है, वो किसको कहा जाता है? वो गुलमोहर को कहा जाता है। किसको कहा जाता है? गुलमोहर को कहा जाता है। ठीक है, उसके बाद हम बात करें ब्लू गम। ब्लू गम जो होता है वो बोलते हैं सफेदा को, यूकोलिप्टिस को, जिसका तना कैसा होता है? सफेद होता है। जिसका तना सफेद होता है, आपने देखा होगा, जनरली मिर्टेसी फैमिली से ही बिलोंग करता है, तो उसको हम ब्लू गम के नाम से भी जानते हैं। और भारत का जो राष्ट्रीय पेड़ है वो बरगद को कहते हैं, और पीकॉक यानी म्यूर है वो गुलमोहर को कहा जाता है। भारत का राष्ट्रीय पेड़ तो कौन सा है? बरगद, बनियान ट्री भी जिसको बोलते हैं, फाइकस बेंगालेंसिस। और पीपल का बोटानिकल नेम क्या है? फाइकस रिलीजोसा। तो इसका स्क्रीनशॉट लेना चाहते हो तो इसका भी स्क्रीनशॉट आप ले सकते हैं। नेक्स्ट है, मैंने इनको ज्यादा एक्सप्लेन नहीं किया, एक्सप्लेन करेंगे तो दो चार घंटे लग जाएंगे इनमें। नेक्स्ट है चाइना सो फ्लावर, है ना, चाइना सो फ्लावर है वो किसको बोलते हैं? गुड़हल को बोलते हैं, यानी हिबिस्कस को बोलते हैं। पिजन बेरी, पिजन बेरी, बेरी बोले तो किसको बोला जाता है? पिजन बेरी ड्यूरांटा को बोला जाता है। ड्यूरांटा आप ऑर्नामेंटल हेज के लिए लगाते हैं ना, जैसे ऑर्नामेंटल गार्डन में जाते हैं तो वो एक बाड़ सी बनी होती है सुंदर झाड़ी से, वो होता है ड्यूरांटा। पुअर मैन ऑर्किड, है ना, ऑर्किड वैसे तो महंगा होता है, तो पुअर मैन ऑर्किड किसे कहा जाता है? आ, सिजांथुस को कहा जाता है, सिजांथुस को कहा जाता है poor man orchid. Love in mist या ब्लैक क्यूमिन, है ना, जनरली लव ऑफ मिस्ट या ब्लैक क्यूमिन है वो किसको बोलते हैं? निगेला को बोलते हैं। किसको बोलेंगे? निगेला को। स्टार फ्लावर के नाम से किसको जानते हैं? फ्लॉक्स को जानते हैं। स्टार फ्लावर है वो है कौन सा? फ्लॉक्स। और कॉर्न फ्लावर शंकु फूल है वो किसको बोलते हैं? रुडबेकिया को बोलते हैं, रुडबेकिया को बोलते हैं। शंकु फ्लावर या कॉर्न फ्लावर रुडबेकिया को कहा जाता है। इसका भी स्क्रीनशॉट लेना है तो आप ले लीजिए।
चलिए नेक्स्ट अपने केप मैरीगोल्ड। केप मैरीगोल्ड किसे कहा जाता है, यानी टोपी वाला गेंदा, तो ये कहते हैं डिमोर्फेथिका को, है ना, डू डिमोर्फेथिका को कहते हैं। नेक्स्ट है पोट मैरीगोल्ड, गमले का गेंदा किसे कहा जाता है? क्लेंडुला को कहा जाता है। क्लेंडुला एक फ्लावर है ना। डॉग फ्लावर या बनी रेबिट किसे कहा जाता है? एंट्रीनम को कहा जाता है, एंट्रीनम को कहा जाता है। और बेबी बर्थ किसे कहा जाता है? जिप्सोफिला को कहते हैं। बेबी बर्थ है वो जिप्सोफिला को कहा जाता है। इसको भी आप स्क्रीनशॉट लेना है तो ले लीजिए। चलिए आज अपने इतना ही डिस्कस करेंगे। अभी भी कुछ है जिनके सिनोनिम्स है या फिर जिनके उपनाम है वो बच गए हैं। सारे का तो आज अपने डिस्कस ही नहीं कर सकते क्योंकि बहुत लंबा लेक्चर चला जाएगा, फिर आपके याद करना भी क्या है मुश्किल हो जाएगा। तो जरूरी सूचना ये है कि 4 जुलाई से बैंक एएफओ के प्री और मेंस के बैच है वो स्टार्ट हो रहे हैं। हरियाणा एडीओ के नए बैच स्टार्ट हो रहे हैं और उसके अलावा टीजीटी पीजीटी के लिए बैच है वो ऑलरेडी चल रहे हैं। उसके अलावा उत्तराखंड डब्ल्यू और शुगर केन सुपरवाइजर के भी नए बैच है वो चल रहे हैं। कोई भी स्टूडेंट ज्वाइन करना चाहता है तो ज्वाइन कर सकता है और इन बैचेज का रियल एक्सपीरियंस गेन कर सकता है। Thank you.